हेलो फ्रेंड्स, आप लोग कैसे हैं? उम्मीद करते हैं आप लोग ठीक होंगे, आप लोग हेल्दी होंगे। फ्रेंड्स, आप जो प्लांट देख रहे हैं, आप इसको पहचानते होंगे, आप इसे ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पर जानते होंगे और इसको fern कहते हैं। और इसका जो एक ऑर्नामेंटल यूज़ तो बहुत कॉमन है, उसके अलावा भी इसका यूज़ होता है। और ये एक वेस्कुलर प्लांट होता है जो कि ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट एरिया में बहुत ईज़िली ग्रो करता है। और वेस्कुलर प्लांट है मतलब ये कि इसमें जाइलम फ्लोएम पाया जाता है, लेकिन इसमें सीड या फ्लावर नहीं पाया जाता है। तो अगर इसके बारे में हम इसके और यूजेस की बात करें, जिस तरह से ये हुआ कि ऑर्नामेंटल प्लांट है, इसके और यूजेस की बात करें तो ये फूड के तौर पर भी जो fern है वो यूज़ किया जाता है। इसमें विटामिन सी काफ़ी होता है, फाइबर भी होता है। इसके अलावा मेडिसिन के तौर पर भी यूज़ किया जाता है, बायो फर्टिलाइज़र के तौर पर यूज़ किया जाता है। fern कई टाइप के होते हैं। अगर आप रॉयल fern की बात करेंगे तो ये जो इंटेस्टाइनल वॉर्म होता है, इंटेस्टाइन में जो वॉर्म पाए जाते हैं, कीड़े पाए जाते हैं, उनके लिए रॉयल fern यूज़ किया जाता है। और रॉक कैप की अगर बात करें तो जो स्टोमक एक है या कॉलरा है उसके लिए यूज़ किया जाता है। और क्रिसमस fern की बात करें तो वो भी स्टोमक एक के लिए या बाउल प्रॉब्लम के लिए यूज़ किया जाता है। उसके साथ साथ टू टूथ एक, क्रैम्प्स और डायरिया, इन सब के लिए भी यूज़ किया जाता है क्रिसमस fern को। और अगर ब्रेकन fern की बात करें तो वो भी डायरिया में यूज़ किया जाता है, वोमिटिंग में यूज़ किया जाता है, इन्फेक्शन, वीकनेस और स्टोमक क्रैम्प, हेडेक, इन सब में यूज़ किया जाता है। तो इस तरह से ये जो fern है तो fern को का मेडिसिनल यूज़ भी होता है और बायो फर्टिलाइज़र के तौर पर और ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पर तो इसका बहुत ज़्यादा यूज़ किया जाता है। आप जानते हैं ये गार्डन में लगाया जाता है और उसके साथ साथ जो बुके वगैरह बनाते हैं तो उसमें भी इसको यूज़ करते हैं, fern को यूज़ करते हैं। और भी दूसरे जो सजावट के काम होते हैं उसमें fern को यूज़ करते हैं। तो इसकी लीफ देखने में बहुत खूबसूरत लगती है, इसलिए इसको बहुत कॉमनली यूज़ किया जाता है ऑर्नामेंटल प्लांट के तौर पर। तो उम्मीद करते हैं fern के बारे में ये वीडियो आपके लिए इन्फॉर्मेटिव होगी और ये जानकारी आपको इंटरेस्टिंग लगी होगी। Thank you.